23 दिसंबर प्रथम पाली का जो पेपर कैंसिल हुआ था और उसकी पुनर्परीक्षा 5 मार्च को हुई, उसमें लगभग 2600 ही रिजल्ट दिया गया है। उस शिफ्ट से लगभग 2600 ही रिजल्ट दिया गया, जो कि काफी कम है। तो आखिर ऐसा क्यों हुआ? BSssc को इसका जवाब देना चाहिए। किस आधार पर किया, कैसे किया? BSssc को एक नोटिस जारी करके या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मीडिया के माध्यम से अभ्यर्थियों को बताना चाहिए। क्योंकि 9 लाख अभ्यर्थी ये सवाल कर रहे हैं। हम सोशल साइट्स पे जिस दिन रिजल्ट आया उसके शाम से ही देख रहे हैं। और अगर ये सही है तो क्यों सही है, और अगर ये गलत है तो एग्जैक्ट डाटा बताए तीनों पालियों का कि कितने कितनी संख्या में अभ्यर्थी सफल हुए हैं। और साथ ही पारदर्शिता लाने के लिए BSssc OMR sheet, question answer की और सभी परीक्षार्थियों का मार्क्स ऑनलाइन जारी कर BSssc ये बताएं कि किन परिस्थितियों में 5 मार्च की जो परीक्षा हुई उसका जो रिजल्ट आया है तो उसमें संख्या कम है या नहीं है। अगर संख्या कम है तो क्यों कम है। नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कुमार। दोस्तों, bssc cgl 3 PT का जो रिजल्ट आया उसमें किसी भी तरह की पारदर्शिता नहीं है और BSssc नोटिस जारी करके ये कहती है कि हमने पूरी पारदर्शिता के साथ रिजल्ट प्रकाशित किया है। इस रिजल्ट को देखने से स्पष्ट हो जाता है कि इसमें कोई पारदर्शिता नहीं है। मेरे पास सैकड़ों अभ्यर्थियों ने फोन किया, व्हाट्सएप पे मैसेज किया और वो लोग बता रहे हैं, सोशल साइट्स पे भी हम देख रहे हैं, सोशल साइट्स पे भी ये वायरल हो चुका है कि तीनों शिफ्ट से जो रिजल्ट आना चाहिए लगभग बराबर होना चाहिए, उसमें काफ़ी अंतर है। 23 दिसंबर प्रथम पाली की जो परीक्षा हुई थी, जो पेपर लीक के कारण रद्द कर दिया गया था, और उसकी जो पुनर्परीक्षा 5 मार्च को हुई तो उस शिफ्ट से रिजल्ट काफ़ी कम दिया गया है। जबकि 23 दिसंबर की दूसरी पाली और 24 दिसंबर की प्रथम पाली से जो रिजल्ट आया उसमें संख्या इसकी तुलना में ज़्यादा है। 23 दिसंबर दूसरी पाली से 4200 के आसपास रिजल्ट है और 24 दिसंबर की प्रथम पाली से भी लगभग 4200 के आसपास, थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, रिजल्ट है। लेकिन 23 दिसंबर प्रथम पाली का जो पेपर कैंसिल हुआ था और उसकी पुनर्परीक्षा 5 मार्च को हुई, उसमें लगभग 2600 ही रिजल्ट दिया गया है। उस शिफ्ट से लगभग 2600 ही रिजल्ट दिया गया, जो कि काफी कम है। तो आखिर ऐसा क्यों हुआ? BSssc को इसका जवाब देना चाहिए कि क्या पेपर लीक के कारण जो एग्जाम कैंसिल किया गया, परीक्षा रद्द हुई, तो क्या इसका बदला उन्होंने लिया उस शिफ्ट वाले से? BSssc ने इस चीज का बदला लिया क्या? इस जो 5 मार्च को पुनर्परीक्षा हुई उसमें चूंकि 23 दिसंबर को प्रथम पाली की परीक्षा रद्द हुई थी और उसकी पुनर्परीक्षा BSssc को करवाना पड़ा, तो क्या उसका बदला परीक्षार्थियों से लिया है BSssc ने? आखिर क्या है मामला? BSssc को यह बताना चाहिए। हम तो नहीं जानते हैं, ये तो BSssc को पता है कि किस परिस्थिति में, किन परिस्थितियों में इस तरह का रिजल्ट दिया गया है। तो BSssc ये स्पष्ट करे कि क्या मामला, आखिर 23 दिसंबर प्रथम पाली की जो पुनर्परीक्षा 5 मार्च को हुई तो उसका रिजल्ट जो है उतना कम क्यों है, 2600 के लगभग ही क्यों है? या अगर ये आंकड़ा गलत है तो BSSC स्पष्ट करे कि तीनों पालियों से कितना कितना रिजल्ट दिया गया है, क्योंकि हम लोगों को तो एग्जैक्ट पता नहीं है कि किस पाली से कितना रिजल्ट आपने दिया है, तो आप ही स्पष्ट कीजिए। हम लोग तो एक आंकड़ा देख रहे हैं, सोशल साइट पे भी चल रहा है, और रोल नंबर के अनुसार जो रोल नंबर का जो सीरियल होता है उसके अनुसार अंदाजा गिन के लगाया जा रहा है अभ्यर्थियों के द्वारा। तो मेरे पास बहुत सारे अभ्यर्थियों ने बताया, तो BSSC बताए कि आखिर किन परिस्थितियों में 23 दिसंबर की प्रथम पाली की जो परीक्षा रद्द हुई थी उसकी पुनर्परीक्षा हुई 5 मार्च को, तो उसका रिजल्ट कम क्यों है? लगभग आधा है, अन्य पालियों की तुलना में लगभग आधा ही रिजल्ट क्यों है? या क्या ऐसा तो नहीं है कि चूंकि प्रथम पाली 23 दिसंबर की परीक्षा रद्द हुई, पुनर्परीक्षा हुई तो उसका पेपर लीक नहीं हुआ दोबारा जब परीक्षा हुई, और 23 दिसंबर की दूसरी पाली और 24 दिसंबर की प्रथम पाली का भी पेपर सोशल साइट्स पे क्वेश्चन वायरल था, तो क्या इस वजह से तो नहीं उसमें ज़्यादा लोग सफल हो गए उन दोनों पालियों में? आखिर क्या है सच्चाई, ये तो हम नहीं जानते हैं, ये तो BSSC को पता होगा। BSSC को बताना चाहिए कि आखिर उन्होंने रिजल्ट किस आधार पे दिया है, परसेंटाइल भी उन्होंने किया, नॉर्मलाइजेशन किया, क्या किया नहीं किया, तो किस आधार पे किया, कैसे किया। BSSC को एक नोटिस जारी करके या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मीडिया के माध्यम से अभ्यर्थियों को बताना चाहिए, क्योंकि 9 लाख अभ्यर्थी ये सवाल कर रहे हैं। हम सोशल साइट्स पे जिस दिन रिजल्ट आया उसके शाम से ही देख रहे हैं, रिजल्ट आया उसके बाद से ही हम ये देख रहे हैं। तो BSSC को इस पर स्पष्टीकरण देना चाहिए कि किन परिस्थितियों में और क्यों कैसे तीनों पालियों में जो रिजल्ट आया है उसमें जो 5 मार्च को पुनर्परीक्षा हुई उस शिफ्ट की जो अभ्यर्थियों की संख्या है रिजल्ट में वो बहुत कम क्यों है, लगभग आधी क्यों है? अगर नहीं है आधी तो स्पष्ट करें कि अलग अलग तीनों पालियों में संख्या कितनी कितनी है, कितने कितने अभ्यर्थी अलग अलग पालियों में पास हुए। ये तो एग्जैक्ट डाटा जो सही डाटा होगा वो तो BSSC के पास होगा। तो BSSC ये बताए कि किन पाली में, किस पाली में कितने अभ्यर्थी सफल हुए हैं। सोशल साइट पे तो हम देख रहे हैं कि 5 मार्च वाली जो परीक्षा हुई उसमें लगभग 2600 ही पास किए हैं उस शिफ्ट से जो पुनर्परीक्षा थी। तो BSSC ये स्पष्ट करे कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, क्या सच्चाई है, हम नहीं जानते इसमें क्या सच्चाई है नहीं है। BSSC स्पष्ट करे, BSSC को पता होगा ना, BSSC ने रिजल्ट जारी किया तो BSSC बताए कि क्या सच्चाई है जो सोशल साइट्स पे चल रहा है, जो अभ्यर्थियों द्वारा सवाल किया जा रहा है कि 5 मार्च की पुनर्परीक्षा जो हुई उसमें 2600 ही रिजल्ट है, तो क्या ये सही है कि 2600 ही रिजल्ट है? और अगर ये सही है तो क्यों सही है, और अगर ये गलत है तो एग्जैक्ट डाटा बताए तीनों पालियों का कि कितने कितनी संख्या में अभ्यर्थी सफल हुए हैं। और साथ ही पारदर्शिता लाने के लिए BSSC OMR sheet, question answer की और सभी परीक्षार्थियों का मार्क्स ऑनलाइन जारी करे। और जब तक ऐसा नहीं किया जाएगा दिलीप कुमार BSSC पे सवाल खड़ा करते रहेगा, इस रिजल्ट पे सवाल खड़ा करते रहेगा। हम किसी से न डरने वाले हैं, न झुकने वाले हैं, न बिकने वाले हैं। BSSC ये बताएं कि किन परिस्थितियों में 5 मार्च की जो परीक्षा हुई उसका जो रिजल्ट आया है तो उसमें संख्या कम है या नहीं है, अगर संख्या कम है तो क्यों कम है।